अस्सलाम वालेकुम आज मैं आपको बताने जा रही हूँ Kashmiri Dam ka aloo की रेसिपी। ये बहुत ही मज़े की बनती है और आप इसे एज अ स्टार्टर और रोटी के साथ भी खा सकते हैं और चावलों के साथ भी खा सकते हैं, बहुत मज़े की लगती है। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले देखिए यहाँ पे मैंने वन के जी जो है आलू ले ली है और उसके बाद अच्छे से इसे छिल के ना मैंने इस तरीके से देखिए क्यूब्स में बड़ा बड़ा कट कर लिया है और इसे मैंने पानी में भिगो दिया था ताकि ये काले ना पड़े। तो चलिए मसाला बता देती हूँ मैं आपको। यहाँ पे देखिए मैंने जो है ना बीस से पच्चीस जो है दस लहसुन के जो जवे ले लिए हैं, मैं यह फ्रोज़न यूज़ कर रही हूँ। और इसी के साथ मैंने वन एंड हाफ़ टेबल मतलब डेढ़ टेबल स्पून ज़ीरा ले लिया है और कश्मीरी लाल मिर्चें मैंने यहाँ पे दस ले ली है। देखिए मैं हमेशा धूप खिला के इसे रखती हूँ क्योंकि ये जल्दी ख़राब हो जाती है, तो इसे धूप खिला के फ्रिज में रख दीजिए, बहुत टाइम तक ये चलती है। और इसी के साथ तिखी सूखी लाल मिर्चें मैंने पाँच यहाँ पे ले ली है, आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए लहसुन को और मिर्चों को हमें पीस लेना और ज़ीरो को हमें बघार में यूज़ करना है, तो इसे मिक्सी में मैं ऐड कर लेती हूँ। देखिए मैंने मिर्ची और लहसुन ऐड कर दिया और इसी के साथ हम जो है ना इसमें नमक टेस्ट के हिसाब से ऐड कर देंगे। मैंने यहाँ वन टीस्पून ऐड किया है और देखिए इस तरीके से दरदरा थोड़ा हमें इसे पीस लेना है लहसुन और मिर्चों को। और यहाँ पे देखिए मैंने एक कढ़ाई ले ली है, कढ़ाई के अंदर हम जो है ऑयल ऐड कर देंगे। ऑयल अपने हिसाब से ऐड करिए जैसे भी आप खाते हैं। और उसके बाद हम इसमें ना हींग ऐड करेंगे। हींग ऑप्शनल है, अगर ऐड करना है तो कर सकते हैं, नहीं करना है तो स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ हम इसमें ऐड करेंगे ज़ीरा। ज़ीरा हल्का सा जब हम ना हल्का हल्का ब्राउन तड़क जाए ना, ब्राउन हो जाए, उतना हमें कुक करना है ज़ीरे को। देखिए इसलिए मैंने एकदम ऑयल ज़्यादा गर्म नहीं किया क्योंकि फिर ज़ीरा ऐड करो ना तो एकदम जल जाता है। तो ज़ीरे को हमें बहुत ध्यान से पकाना है क्योंकि इस ज़ीरे का बहुत अच्छा फ्लेवर इस आलू के अंदर आता है। अगर ज़रा अच्छा भी आपका ज़ीरा जल गया तो आपकी जो ये सब्ज़ी है वो ख़राब हो सकती है। तो यहाँ पे देखिए ज़ीरा हमारा हल्का सा ब्राउन हो गया ना, तो अब इसमें मैंने जो हमारे मसाले हैं वो ऐड कर दिए हैं। और गैस की फ्लेम को एकदम मैंने लो कर दिया है क्योंकि ये मिर्ची और लहसुन है तो जल्दी जलने लगेंगे, जल्दी लगने लगेंगे। तो गैस की फ्लेम को लो कर दिया और थोड़ा सा पानी हम इसमें ऐड कर देंगे वही मिक्सी के अंदर ऐड करके। देखिए कुछ कश्मीरी लाल मिर्चें जो होती है ना वो एकदम लाल लाल होती है, इसका भी कलर आया था लेकिन इतना नहीं आया था, तो मैंने इसमें जो कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर भी ऐड किया है आगे। वो तीखी नहीं होती, सिर्फ कलर होता है। और मेरे पास बहुत बेहतरीन जो है ना कलर वाली कश्मीरी लाल मिर्च है, अगर आपके पास है तो वही ऐड करिएगा। और ये मिर्चों में कमी कर दीजिए अगर आप तीखा नहीं खाते हैं तो। तो इसे तीन से चार मिनट मैंने कुक कर लिया मसालों को और इसके साथ मैं इसमें आलू जो है हमारे ऐड कर दूँगी। बहुत जल्दी जल्दी बन जाते हैं क्योंकि इसे हमें दम पे लगाना है मसाला ऐड करने के बाद, और बिल्कुल बीच में हमें चलाना वलाना की ज़रूरत नहीं पड़ती है, फटाफट से ये आलू रेडी हो जाते हैं। इसीलिए देखिए ये बड़े बड़े जो है कट होते हैं। आप चाहे ना तो एक आलू के अंदर दो टुकड़े भी कर सकते हैं, जो बड़े बड़े जो आलू होते हैं ना वैसे भी आप बना सकते हैं, लेकिन मैं इस तरीके से बना रही हूँ, खूबसूरत भी दिखते हैं और खाने में भी ईजी होते हैं और टेस्ट भी आता है फिर हर क्यूब्स के अंदर। अब इसे अच्छे से मैंने मिक्स कर दिया है आलूओं को। इसी के साथ मैं इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टेबल स्पून जो है कश्मीरी लाल मिर्चों का पाउडर। मैं यहाँ पे कलर वाला ऐड कर रही हूँ कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर। अब इसे भी मिक्स कर देंगे।
देखिए, अच्छे से। अब हम जो मिक्सी के अंदर मसाला हमने पीसा था ना, उसी में थोड़ा सा पानी लेके और इसमें हम ऐड कर देंगे। तकरीबन है ना आधा कप के इतना पानी मैंने इसमें ऐड किया है। अब इसे आलूओं को ना हमें दम पे लगा देना है, बिल्कुल भी ओपन वगैरह नहीं करना है। अब इसे अच्छे से जब तक जितना हमें चाहिए पानी इसका ड्राई हो जाए, आलू गल जाए, जब तक इसे ढक के हमें कुक करना है। तकरीबन यहाँ मैंने सात मिनट के लिए स्लो गैस पे मैंने इसे पकने दिया। देखिए सात मिनट के बाद मैंने जब उठाया ना, देखिए आलू हमारे गल चुके हैं। आपको साइड में मसाले भी नज़र आ रहे होंगे बेहतरीन से। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ जो है धनिया कोतमीर, फ्रेश कोतमीर का यूज़ करिएगा, बहुत बेहतरीन आता है इसका फ्लेवर। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर देना है। देखिए अब ये स्टेज पे ना आलूओं को हमें बहुत संभाल के चलाना है, एकदम फूटना नहीं चाहिए। लेकिन हमारे घर में ना थोड़े फूटे हुए आलू भी पसंद करते हैं, तो थोड़े आलूओं को मैंने इसमें फोड़ दिया था और मैंने जो है बाकी आलू इस तरीके से रखे। देखिए आपको मसाले भी नज़र आ रहे होंगे। ये हमारा बेहतरीन सा Kashmiri Dam ka aloo बन के रेडी हो गया। बहुत ही फ्लेवरफुल बनता है और बहुत ही बेहतरीन लगती है ये रेसिपी। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा और जब भी ट्राई करें तो मुझे कमेंट ज़रूर करें कि आपको लगा कैसे। देखिए बेहतरीन सा हमारा आलू रेडी हो गया है। अब मैं आपके लिए सर्व करने के बाद देखिए हमारा Kashmiri Dam ka aloo, देखिए उसका लुक ही कितना प्यारा लग रहा है और जितना अच्छा वो दिख रहा था उतना अच्छा उसका फ्लेवर भी आया था ज़ीरे का और हींग का। और इसी के साथ जब अब भी आप इसे सर्व करें ना तो इस तरीके से इसके ऊपर तिल ऐड कर दीजिए तो उसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाता है। और ना सर्व करने के टाइम ही ऐड करिए तो ना एक एक आलूओं में इसका जो टेस्ट आता है बहुत बेहतरीन लगता है। आप चाहे तो स्किप कर सकते हैं लेकिन ऐड करेंगे तो बहुत बेहतरीन लगेगा। तो अगर आपको मेरे Kashmiri Dam ke aloo की रेसिपी अच्छी लगी है तो मेरे Channel को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करें, उससे आने वाली सबसे पहले रेसिपी आपको मिलेगी। तो चलिए चलती हूँ, अल्लाह हाफिज़।